My dear young viewers and my dear friends, मेरे नन्हे नन्हे दोस्तों, कैसे हैं आप? और अच्छे होंगे, छुट्टियां हो गई हैं, ख़त्म हो गई हैं, गर्मी बहुत है, स्कूल जाने का तो मन नहीं करता होगा ना? Okay, you are most welcome in Naayab Thoughts In English and myself Renu, your teacher is here. और आपको बहुत इंपॉर्टेंट एक मैसेज जो है वो कन्वे करना है कि आपकी बुक जो है वो इंग्लिश की चेंज हो गई है और पहले हनी सकल थी और अब वो बुक हो गई है पूर्वी। ओके, इसका कवर पेज भी आप देख सकते हैं और कवर पेज में आप देख सकते हैं ताकि बुक आपको लेने में आसानी हो। इस बुक के अंदर ये बहुत ही प्यारी बुक है, बस थोड़ी सी एक्सरसाइज ज़्यादा है। और ये जो है यूनिट के अंदर फाइव यूनिट्स के अंदर जो है आ, ये बुक जो है फाइव यूनिट्स के अंदर डिवाइड है और हर एक यूनिट के तीन पार्ट्स हैं। ओके, और बड़ी ही कलरफुल और बड़ी प्यारी सी बुक है। हर यूनिट के अंदर तीन पार्ट में हर यूनिट डिवाइड है और उसमें किस स्टोरी भी है, पोअम भी है, पिक्चर कंपोजिशन भी है, तरह तरह के इंग्लिश के जो टाइप के जो लिटरेचर के टाइप हैं वो अलग अलग टाइप के हैं और प्लस में एक्सरसाइज भी है। तो ये जो बुक है ये इस, इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी कहानियाँ आपको ये कहें कि इंडियन ऑथर्स की कहानियाँ दी हुई हैं और आपको पढ़ने में बहुत ही मज़ा आएगा। और आज हम डिस्कस जो करने जा रहे हैं वो है Poorvi class six English Poorvi unit number one fables and folk tales. तो Fables क्या होता है? Fables होता है शॉर्ट स्टोरी होती है, छोटी छोटी कहानियाँ होती हैं जिनमें एक मॉरल लेसन ज़रूर होता है। मॉरल लेसन जानते हैं आप क्या होता है? नीति, नैतिक शिक्षा, जिससे हमें कोई शिक्षा मिलती है। और उसमें ज़्यादातर Fables जो होते हैं उनमें ज़्यादातर एनिमल कैरेक्टर होते हैं बेटा। ओके, जैसे कि आपको याद होगा ईसप Fables, उसके अंदर ज़्यादातर जानवर कैरेक्टर हैं और उसमें सारी कहानियाँ जो हैं वो कैसी हैं, मॉरल, मॉरलिटी से भरी हुई हैं, नैतिक शिक्षा से भरी हुई हैं। तो फेबल का तो ये मीनिंग। Folk tales क्या होता है? Folk tales होती हैं पुरानी ट्रेडिशनल पारंपरिक कहानियाँ जो कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक सुनाई जाती हैं, from one generation to another, और वो भी स्पोकन फॉर्म में। स्पोकन फॉर्म में क्या बोल बोल करके सुनाई जाती हैं। तो ये जो folk tales हैं अब इनका कलेक्शन हो चुका है। ओके, तो ये जो है Fables और folk tales होती हैं, तो इनमें थोड़ा सा फ़र्क है। दोनों फेबल और फोक टेल दोनों ही कहानियाँ ही होती हैं, लेकिन थोड़ा सा फ़र्क है। ओके, तो जो हम इसका यूनिट नंबर वन पढ़ने जा रहे हैं, Fables and folk tales है, और इसकी जो फर्स्ट स्टोरी है यूनिट नंबर वन की first story, a bottle of dew. A bottle of dew का मीनिंग ओस की बोतल। ओस क्या होता है? आ, ओस आपने देखा होगा जब आप मॉर्निंग में अपने घर में किसी पौधे को देखते हैं सर्दियों में, तो उसके ऊपर बिल्कुल मोती जैसे पानी रखा हुआ होता है, उन्हें ड्यू कहते हैं, ओस कहते हैं, है ना। तो वो बहुत ही प्यारा लगता है, हर एक पत्ती के ऊपर जो है वो रखा हुआ होता है। जब बारिश होने के बाद भी पत्तियों के ऊपर जो है ये जो ये गोल गोल ऐसे रखे हुए होते हैं अगले दिन सुबह, तो उन्हें ड्यू कहते हैं। ओके, तो इस कहानी के अंदर मैं आपको छोटी सी बिल्कुल इसकी समरी बता देती हूँ कि इसकी समरी क्या है। अ बॉटल ऑफ ड्यू, ओस की बोतल। इसमें स्टोरी के अंदर जो मेन कैरेक्टर हैं वो है रामानथा, रामानथा की वाइफ मधुमती और सेज संन्यासी महिपति। ये तीन कैरेक्टर हैं इस स्टोरी के अंदर। रामानथा जो है वो एक रिच मर्चेंट का बेटा है और मधुमती उसकी वाइफ है और संन्यासी साधु हैं, और मधुमती वाइफ हैं और महिपति जो है वो एक साधु और संन्यासी हैं। तो और जो रामानाथा है वो अपनी सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को नेग्लेक्ट कर देता है और जादुई पोशन, पोशन क्या होता है? पोशन वो द्रव्य या लिक्विड होता है जो कि हर एक चीज़ को, जब भी हम, पानी ही होता है, लिक्विड होता है, उसे हम जब भी किसी चीज़ से छुआते हैं, छूते हैं तो वो सोने की बन जाती है। ओके, तो जो रामानाथा है वो अपनी सारी जिम्मेदारियां भूल जाता है, सिर्फ मैजिक पोशन को ढूंढता है और तभी उसे एक संत मिल, साधु मिलते हैं जिनका नाम है महिपति, और वो क्लेम करते हैं कि वो पोशन का सीक्रेट जानते हैं। ठीक है, तो जब वो उन्हें कहते हैं कि पोशन का सीक्रेट मैं जानता हूँ, तो उसके बाद वो सीक्रेट क्या था, महिपति ने उन्हें क्या बताया रामानथा को और क्या करने के लिए कहा, और लास्ट में रामानथा को कैसे गोल्ड मिला और क्या होता है लास्ट में। This is all given in the story. Now I am going to start from let us do these activities before read. पढ़ने से पहले ये एक्टिविटी आप कर सकते हैं। Circle the picture that matches with each word.
आपको सर्कल करना है, वर्ड से मैच करना है। Check your answers by sharing them with your classmates and teacher, और अपने क्लासमेट और टीचर के साथ में आप इसे शेयर कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे दो लड़कियों के फेसेस दिए हुए हैं। वरिड, एक लड़की कैसे चिंतित है, एक लड़की खुश है। वरिड का मीनिंग होता है चिंतित होना। तो यहाँ पर जो है ये देख सकते हैं आप, तो ये वरिड के लिए जो करेक्ट आंसर है वो ये है। ओके, नाउ नेक्स्ट है प्लांटेशन। प्लांटेशन होता है बागान, जहाँ बहुत सारे पेड़ पौधे वृक्ष होते हैं। अकेले पेड़ को हम बागान प्लांटेशन नहीं कहते। ये एक्चुअली क्या है? It is tree. Okay, तो प्लांटेशन क्या हुआ? प्लांटेशन हुआ ये। Okay, now next is sage. Sage होते हैं साधु संन्यासी। यहाँ दो पिक्चर दी हैं, एक जगह एक सेज बैठे हैं और एक जगह वेजिटेबल सेलर बैठा हुआ है। तो यहाँ पर जो सेज हैं वो कौन है बेटा? ये। ओके, अब सरप्राइज, सरप्राइज का मीनिंग होता है हैरान हो जाना। हैरान होते जब हम, जब हमारा मुंह खुल जाता है, हम हैरान हो जाते हैं, अच्छा तो अच्छा कह करके, और हम हैरान हो जाते हैं। तो सरप्राइज के लिए आपके पास ये बॉय का फिगर है। Okay, now next is answer these questions and discuss them with your classmates and teachers. आप, आपको जवाब देने हैं इनके और, अ, जो है वो टीचर्स और क्लास टीचर और बच्चों के साथ डिस्कस करना है। Think of a time when you worked hard, what did you do then? उस समय के बारे में सोचिए जब आपने सख्त मेहनत की थी, तब आपने क्या किया। How did it help you? इस हार्डवर्क से आपको क्या सहायता मिली। How did it make you feel? और इससे आपने कैसा महसूस किया। Okay, now I am going to read the story. Let us read part 1. Ramanatha was the son of a rich landlord. Ramanatha जो है एक अमीर रिच लैंडलॉर्ड, लैंडलॉर्ड कौन, कौन होते हैं? जो कि ज़मीन इत्यादि के मालिक होते हैं। ज़मींदार का बेटा था Ramanatha. His father left him large tracts of land. Tracts का मीनिंग होता है बहुत बड़ा ज़मीन का हिस्सा उसके फादर छोड़ गए थे। When he died, जब रामानाथा के पिता मरे तो वो उसके लिए ज़मीन का बहुत बड़ा टुकड़ा छोड़ गए थे। But Ramanatha did not spend even one day looking after his land. लेकिन रामानाथा ने एक दिन भी नहीं बिताया अपनी ज़मीन की देखभाल करने के लिए। This was because he had a funny idea. ऐसा उसने इसलिए किया, कैसा किया? उसने अपनी ज़मीन की ज़रा भी देखभाल नहीं की क्योंकि उसके दिमाग में एक मज़ेदार विचार था। He believed there was a magic potion. उसे ना जाने कहाँ से विश्वास हो गया था कि एक जादुई क्या होता है? लिक्विड होता है जिसे पोशन कहते हैं। एक जादुई द्रव्य होता है that could turn any object into gold, जो कि हर एक चीज़ को सोने में बदल देता है। He spent all his time to learn more about this potion, और वह अपना सारा समय बिताता रहता मैं इस पोशन के बारे में, जादुई द्रव्य के बारे में सीखने में ही सारा समय बिताता। People cheated him often, लोग अक्सर उसे धोखा भी देते। Promising to tell him about it, और वादा करते कि वो रामानाथा को इस पोशन के बारे में बताएंगे। But he did not give up, लेकिन रामानाथा ने गिव अप का मीनिंग, अ, कोशिश करना उसने ज़रा भी नहीं छोड़ा। किस बात की कोशिश कर रहा है वो? That he was searching potion, ठीक है। His wife Madhumati was tired of this, और उसकी जो पत्नी मधुमती थी वो उसकी इस आदत से थक गई थी। एंड ऑल्सो वरिड, और वह भी चिंतित थी। Because she saw how much money Ramanatha was spending, क्योंकि वह देख रही थी कि रामानाथा इन बातों पर, इस बात पर कितना पैसा खर्च कर रहा था। She was sure that soon they would be without money, उसे पक्का विश्वास था कि कुछ ही समय में वह बिना पैसों के हो जाएंगे। One day a famous sage called Mahipati came to their town. एक दिन की बात है, एक प्रसिद्ध साधु महीपति जिनका नाम है उनके कस्बे में आया। Ramanatha became his follower, Ramanatha उनका चेला बन गया। And asked him about the potion, और उसने महीपति से उस जादुई द्रव्य के बारे में पूछा। To his surprise the sage answered, उसकी हैरानी का ठिकाना नहीं था कि उसने, अ, मुनि ने, अ, साधु ने जवाब दिया, yes in my travels in the Himalayas, हाँ जब मैंने हिमालय पर्वत की यात्रा की थी, I heard how you could make such a potion, और तब मैंने सुना था कि आप इस पोशन को कैसे बना सकते हैं। बट it is difficult, लेकिन ये बहुत मुश्किल है। क्या मुश्किल है? पोशन को बनाना। टेल मी, मुझे बताओ, रिक्वेस्टेड रामानाथा। रामानाथा ने उससे बहुत गिड़गिड़ाकर उससे प्रार्थना की कि मुझे बताओ। Not believing his luck, और उसे अपने भाग्य पर विश्वास नहीं है। You have to plant a banana plant, और उन्होंने बताया कि तुम्हें केले का पौधा लगाना होगा। And water it regularly with your hands, और उस, अ, केले के पौधे में नियमित रूप से रोज़ खुद अपने हाथ से पानी डालना होगा।
In winter the morning dew is on the leaves, और सर्दियों में की सुबह में पत्तियों के ऊपर ओस जम जाती है। देखिए आप देख सकते हैं बेटा यहाँ पे, ये देखिए आप, ये यहाँ देखिए, ये देखिए पत्तियों के ऊपर ओस दिख रही है ना, है ना, तो पत्तियों पर ओस जम जाती है। And you have to collect the dew, तुम्हें इस ओस को इकट्ठा करना है। And store it in a bottle, और उसे एक बोतल में स्टोर करना है, संचित करना है। When you have five litres of dew, जब तुम्हारे पास ये ओस की पाँच लीटर हो जाएगी, ब्रिंग इट टू मी, मेरे पास लेके आना। I will chant some magic words. Chant का मीनिंग होता है कुछ शब्दों को रिपीट करना, बोलना, गाना या गुनगुनाना। मैं कुछ जादुई शब्द बोलूँगा, which will turn it into the magic potion, और उन शब्दों से ये जो ओस है जो तुम बोतल में लाओगे वह मैजिक पोशन, जादुई द्रव्य बन जाएगी। A drop of the potion will change any object into gold, और एक बूंद पोशन की किसी भी चीज़ को गोल्ड में, सोने में बदल देगी। देखिए आप, yes, the sage and Ramanatha, they both are, they both are conversing. Okay, दोनों बात कर रहे हैं ना। Now Ramanatha was worried, Ramanatha बड़ा चिंतित हो गया। But winter is only for a few months, अरे सर्दियां तो कुछ ही महीनों की होती हैं। It will take me years to collect five litres of dew, अरे मुझे तो वर्षों लग जाएंगे पाँच लीटर ओस को इकट्ठा करने में। You can plant as many banana plants as you want, तुम जितने चाहो बनाना के, केले के पौधे लगा सकते हो। बट रिमेंबर, लेकिन याद रखो, you must look after them yourself, उन सभी पौधों की देखभाल तुम्हें खुद करनी होगी। And collect the dew with your own hands, और अपने हाथों से ही तुम्हें उन बूंदों को इकट्ठा करना होगा। ओके बेटा, लेट अस डिस्कस, मैं नेक्स्ट उसमें वीडियो में आपको सारे जो है वो दूंगी, ओके, क्वेश्चन आंसर दूंगी। Part two. Ramanatha went home, Ramanatha घर गया। And after talking to his wife, अपनी पत्नी से बात करने के बाद, started cleaning his large fields, और अपने बड़े बड़े मैदानों को साफ करने लगा। Which had been lying empty all these years, जो कि इतने वर्षों से बिल्कुल खाली पड़े थे। There he planted rows and rows of banana plants, और वहाँ उसने एक के बाद, रोज होता है पंक्ति, लाइन, एक के बाद एक लाइन केले के पौधों की लगा दी।
भाई किसने कहा था केले के पौधों, पौधे लगाने के लिए? सेज ने, साधु ने कहा था। और क्यों कहा था? क्योंकि उस केले की पत्तियों के ऊपर जो ओस की बूंदें हैं वो उन्हें इकट्ठी करनी थी। ओस की बूंदों का क्या करना था? ओस की बूंदों से उन्हें वह साधु मैजिक पोशन बना देते। There he planted rows and rows of banana plants, और वहाँ पर उसने केले के पौधों की पंक्तियाँ और पंक्तियाँ लगा दी। ही टेंडेड, टेंडेड का मीनिंग होता है देखभाल करना, प्यार से देखभाल करना। ही टेंडेड दैम केयरफुली, वह बड़े प्यार से उनकी सावधानी से उनकी देखभाल करता है। ड्यूरिंग द विंटर मंथ्स, और सर्दियों के महीने में कलेक्टेड द ड्यू, उस ड्यू को, ओस को इकट्ठा करता। That formed on them with great care, जो कि उनकी पत्तियों के ऊपर आ जाती, बड़ी सावधानी से वह ओस की बूंदें इकट्ठी करता। His wife helped him too, उसकी पत्नी, क्या नाम है पत्नी का? मधुमती, वह भी उसकी सहायता करती। Madhumati gathered the banana crop, Madhumati banana केले की फसल को इकट्ठा करती। Took it to the market, उसे मार्केट बाजार ले जाती। And got a good price for it, और उन केलों से उसे एक अच्छी कीमत मिलती। ओवर द ईयर्स, और वर्ष होने पर Ramanatha planted more and more plants, और वर्ष, वर्षों बीतते जा रहे थे, रामानाथा ने और और बहुत सारे, बहुत सारे जो है वो पौधे केले के लगाए। And they had a huge banana plantation, और उनके पास ह्यूज मीनिंग वेरी बिग, बहुत बड़ा बनाना का बागान, बहुत बड़ा बगीचा हो गया। At the end of 6 years, छः वर्ष के अंत में, he finally had his 5 liters of dew, और उसके पास 5 लीटर ड्यू बॉटल में इकट्ठी हो गई। देख सकते हैं आप, ये देखिए जहाँ पर बहुत सारे पौधे होते हैं, पौधे हैं, प्लांट्स हैं, ट्रीज हैं, तो उन्हें प्लांटेशन कहते हैं। ओके, नाउ देखिए रामानाथा कितना खुश हो रहा है and he is watching his banana plants. और बनाना देखिए कैसे लटक रहे हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं यहाँ पे। Now carefully he took the bottle to the sage, बड़ी सावधानी से वो बोतल, ओस की बोतल लेकर साधु के पास गया। The sage smiled and muttered something over the water, और वह साधु मुस्कुराया। मटर्ड का मीनिंग होता है धीमी सी आवाज़ में उसने पानी के ऊपर कुछ बोला। Then he return the bottle, और फिर उसने वो बोतल वापस कर दी और कहा ट्राई इट आउट, जाओ जाके कोशिश करो। Ramanatha sprinkled a few drops on a copper vessel, Ramanatha ने एक कॉपर तांबे के बर्तन पर कुछ बूंदे डाली and waited for it to turn to gold और इंतज़ार करने लगा कि वह तांबे का बर्तन सोने में बदला या नहीं। To his surprise nothing happened. उसकी हैरानी का ठिकाना नहीं था कि कुछ भी नहीं हुआ। जो कॉपर का वेसल था उसके ऊपर बूंदे डालने से कुछ नहीं हुआ, वो गोल्ड में नहीं बदला। This is cheating, he told the sage. उसने साधु से कहा यह तो धोखा है, धोखाधड़ी है। I have wasted six precious years of my life. मैंने अपनी ज़िंदगी के बड़े कीमती छः साल खो दिए। But sage Mahipati only smiled. लेकिन उन जो साधु महीपति थे वह सिर्फ मुस्कुराए and called Madhumati to come forward. और उन्होंने मधुमती को आगे आने के लिए कहा। कौन है मधुमती? रामानाथा की wife. She came with a big box. वह आई एक बड़े से बक्से के साथ। When she opened it, जैसे ही उसने बक्सा खोला, inside shined stacks of gold coins, और उसके अंदर ढेरों सोने के सिक्के, शाइंड का मीनिंग चमक रहे थे, चमचमा रहे थे उस बॉक्स के अंदर। Now the sage turned to the very surprised Ramanatha, और अब जो साधु थे वो बिल बहुत बुरी तरह हैरान रामानाथा की ओर मुड़े और कहा, There is no magic potion that can turn things into gold. कोई भी जादुई द्रव्य नहीं होता जो कि किसी भी चीज़ को सोने में बदले। You worked hard on your land, तुमने अपनी ज़मीन पर बहुत सख्त मेहनत की है। And created this plantation, और तुमने ये जो प्लांटेशन है उसे बागान को तुमने बनाया। While you looked after the trees, जब तुम पेड़ों की देखभाल करते थे, your wife sold the fruits in the market, तब तुम्हारी पत्नी ये फल बाजार में जाकर बेचती थी। That is how you got this money, इस तरह से तुम्हें ये पैसा मिला। It was your hard work that created this wealth, ये तुम्हारी सख्त मेहनत है जिसने इस वेल्थ को, धन दौलत को पैदा किया। Not magic, ये कोई जादू नहीं है। If I had told you about this earlier, अगर मैंने तुम्हें पहले ही ये सब कुछ बता दिया होता, you would have not listened to me, तब तुम मेरी बात नहीं सुनते। So I have played a trick on you, इसीलिए मैंने तुम्हारे साथ एक चालबाजी खेली। Ramanatha understood the wisdom behind these words. Wisdom का मतलब होता है गहरी समझदारी, और रामानाथा को समझ आ गई थी।
उनके शब्दों के पीछे की बहुत गहरी समझदारी। And worked even harder on his plantation from that day on, और उस दिन से वह अपने बागान पर और ज़्यादा मेहनत करने लगा। Written by Sudha Murty. Sudha Murty एक इंडियन ऑथर हैं और आप कह सकते हैं कि उन्होंने उनकी जो एक स्टोरी है how I taught my grandmother, आप बेटा अगर उसे पढ़ेंगे ना तो आपको इतना अच्छा महसूस होगा कि कैसे छोटी सी सुधा मूर्ति ने, जब सुधा मूर्ति तो अब बहुत एजेड हो चुकी हैं, अबव सिक्सटी हो गई हैं, सिक्सटी इयर्स की हो गई हैं, जब वो नियर अबाउट फोर्टीन इयर्स की थी, इलेवन या ट्वेल्व इयर्स की थी, तब उन्होंने अपनी सिक्सटी टू इयर्स ओल्ड दादी को पढ़ना लिखना सिखाया था। साउथ इंडिया की हैं सुधा मूर्ति, दक्षिण भारत की हैं। बहुत सारी किताबें बच्चों के लिए लिखी हैं और इतनी इंटरेस्टिंग किताबें लिखी हैं बच्चों के लिए उन्होंने कि अगर आप डाउनलोड करेंगे गूगल से तो आप पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगा कि सुधा मूर्ति का जो राइटिंग स्टाइल है बच्चों के लिए वो इतना प्यारा है और समझने वाला है, आपको आसानी से समझ आएंगी उनकी स्टोरीज़। जैसे कि ये स्टोरी उन्होंने लिखी है और इस स्टोरी के अंदर कोई ज़्यादा डिफ़िकल्ट वर्ड्स नहीं है और इजीली आप इस स्टोरी को पढ़ के समझ सकते हैं। Okay my dear young viewers and my dear friends, हम let us discuss इसको इकट्ठे बाद में हम डिस्कस करेंगे, एक एक क्वेश्चन आंसर मैं डिस्कस करूंगी। और ये न्यू बुक है बेटा, बहुत सावधानी से आपको चलना है, ठीक है। ओके, मेरे वीडियो को देखने के लिए thank you very much for watching my video and next video हम इसके क्वेश्चन आंसर्स लेकर के आएंगे और उस क्वेश्चन आंसर में हम पूरा अच्छे से ढंग से डिस्कस करेंगे। और प्लीज़ मेरा चैनल न्यू है, इसे सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और शेयर का बटन दबा दीजिए, लाइक कर कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा इसको। और कमेंट तो आपके आ नहीं रहे हैं, प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए। मेरा वीडियो आपको पढ़ाया हुआ अच्छा लगा, बुरा लगा या बिल्कुल भी समझ नहीं आया तो आप मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए dear friends, good luck and good bye.